प्रदेश में क्रिप्टो करंसी मामले का मुख्य आरोपी सुभाष, जो कि विदेश में छिपा है, उसे भारत लाने की कवायद शुरू हो गई है। दूसरी ओर इस मामले में एसआईटी की ओर से तीन लोगों के खिलाफ एक चार्जशीट कोर्ट में दायर की जा चुकी है, जबकि दूसरी चार्जशीट जल्द दायर करने की तैयारी चल रही है। एसआईटी प्रमुख व डीआईजी नॉर्थन रेंज अभिषेक दुल्लर ने कहा कि क्रिप्टो करंसी मामले के मुख्य आरोपी को विदेश से वापस लाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। कोर्ट से वारंट मिलने के बाद आगामी प्रक्रिया शुरू की गई है। इस मामले में अनियमितता जमा योजना पर प्रतिबंध अधिनियम के तहत आरोपियों की 20 करोड़ रुपए की चल अचल संपत्ति सीज व फ्रीज की गई है। क्रिप्टो करंसी मामले में इसी वर्ष सितंबर माह के अंत में पहला मामला दर्ज हुआ था और एसआईटी का गठन कर जाँच शुरू हुई थी। इस मामले में अभी तक 19 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, जो कि न्यायिक हिरासत में है।
से ये केस जब रजिस्टर हुआ था सितंबर एंड में, उसके बाद एसआईटी इसमें बनी थी और फिर एसआईटी ने इसकी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करी थी। तो इसमें काफ़ी गिरफ्तारियाँ हुई थी और इसमें पुराना रिकॉर्ड निकाला गया था, कई जगह सर्चेज हुई थी और काफ़ी प्रॉपर्टी फ्रीज हुई थी। तो इसमें अभी तक करीब टोटल 19 लोग गिरफ्तार हुए हैं जो अभी भी जुडिशल कस्टडी में हैं। और इसमें पहली चार्जशीट हमने बना के कोर्ट में दाखिल कर दी है, जिसमें तीन लोगों के खिलाफ हमने चार्जशीट बनाई थी। और अभी एक सेकंड चार्जशीट इस केस में बन रही है, जो कि कुछ दिनों में हम वो सेकंड चार्जशीट भी कोर्ट में फाइल करेंगे।